नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे kali phos के बारे में। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट homeopathic medicine है, लेकिन कई बार लोग इसे मिस यूटिलाइज करते हैं एज नींद की दवा के तौर पर। तो चलिए इस वीडियो में आपसे बात करेंगे कि kali phos से बेस्ट रिजल्ट्स आपको कैसे मिलेंगे और कौन से पेशेंट्स के लिए kali phos best suited है। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, मेरी बात समझ में आए तो जनहित में लोगों तक वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा और मुझे एक थम्स अप देना मत भूलिएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं kali phos क्या है। kali phos homeopathic medicine है, मिनरल ग्रुप की दवा है। दो बहुत ही इंपॉर्टेंट मिनरल्स का इस्तेमाल होता है, number one is potassium and number two is phosphorus. ये दोनों मिनरल्स हमारी ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं, इसीलिए इस दवा की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। अब बात करते हैं किस पेशेंट को ये दवा सूट करती है। कोई भी ऐसा पेशेंट जो कि इंटेलेक्चुअल काम करता हो, जैसे हमारे स्टूडेंट्स हो गए या IT engineers हो गए, डॉक्टर्स हो गए या क्रिएटिव आर्टिस्ट हो गए, ऐसे लोगों के लिए kali phos बहुत ही अच्छे बेस्ट रिजल्ट्स देती है। ये बुज़ुर्गों की बहुत ही अच्छी दवा है जो कि अब ओल्ड एज में आ गए हैं, लेकिन उन्होंने अपने यंग एज में बहुत ज़्यादा काम किया है, बहुत इंटेलेक्चुअल वर्क किया है और अब उनके अंदर जो नर्वस वीकनेस है वो वहाँ पर आ गई है। तो ये इस तरह के पेशेंट्स को बहुत अच्छा सूट करती है और बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स देती है। इसके बाद अगर हम बात करें कि kali phos के मेंटल सिम्टम्स क्या है। मेंटल सिम्टम्स मतलब, क्योंकि मैंने आपको बता दिया kali phos जो लोग क्रिएटिव लोग हैं, इंटेलेक्चुअल लोग हैं, उनकी दवा है, तो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं मेंटल सिम्टम्स ज़रूर आते हैं। कौन से मेंटल सिम्टम्स आते हैं? जब थोड़ा सा काम करने से हमें मेंटल exhaustion हो जाए, यानी हमने थोड़ा सा काम करा, एक घंटा दो घंटा वर्क करा, जो कि हमारा पहले स्टेमिना लगभग छः से आठ घंटे लगातार काम करने का था, वो अब धीरे धीरे करके गिर गया है और मेंटल exhaustion हमें हो जाता है, थकान बहुत जल्दी हो जाती है और ज़्यादा काम करने के बाद जो थकान होती है, अब हमें घबराहट होने लग गई है, याददाश्त हमारी कमज़ोर हो गई है, हमें ऐसा लगता है जैसे हमारे शरीर में ताकत नहीं है, हमारा दिमाग उतना मेंटल लेबर नहीं कर पा रहा और ब्रेन फैग हो जाता है। अब देखिए ब्रेन फैग क्या है कि बच्चा एग्ज़ाम देने गया और वहाँ पर जैसे ही दिमाग वैसे ही एग्ज़ाम देने के लिए पहुँचा, वो चेयर पे बैठा, उसके दिमाग से बिल्कुल साफ हो गया उसने क्या पढ़ा था क्या नहीं पढ़ा था, वो सब कुछ भूल गया। तो ऐसी कंडीशन को बोलते हैं ब्रेन फैग। तो यानी अगर आपको घबराहट होती है, वीकनेस ऑफ मेमोरी है, कमज़ोरी शरीर में भी रहती है लेकिन मानसिक तौर पर कमज़ोरी महसूस करते हैं और ब्रेन फैग जैसे सिम्टम्स आते हैं, kali phos आपको बहुत अच्छा सूट करेगी। इसके अलावा अगर आपको नर्व्स की परेशानी है, नसों की दिक्कत है, नसों की दिक्कत मतलब न्यूरैल्जिया की परेशानी है, थोड़े बहुत पैरालिसिस जैसे सिम्टम्स हो सकते हैं, या फिर आपको ट्रेम्बलिंग बहुत ज़्यादा होती है, यानी कपकपाहट बहुत ज़्यादा होती है शरीर के अंदर, दर्द जब होता है तो दर्द बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। अगर आप एक जगह ना बैठें, थोड़ा सा भी मूवमेंट करें तो दर्द आपका बढ़ने लग जाएगा। नसों के अंदर आपको ऐसा लगता है जैसे ताकत ही नहीं है, हमारे नर्व्स हमारे एक्शंस को नहीं समझ पा रहे हैं। एक्शंस का मतलब है अगर हमारे दिमाग ने बोला कि हाथ से कुछ उठाना है तो वहाँ पर ऐसा लगता है कि हम सोच रहे हैं हम उठा लें, लेकिन हमें ताकत नहीं है कि हम उस चीज़ को उठा पाएँ। इसके साथ में एक बहुत ही कॉमन फैक्टर देखा गया है कि जो दर्द होता है ना वो पैरोक्सिज्म में आता है। पैरोक्सिज्म का मतलब है कि पीरियड्स में, एपिसोड्स में आता है कि अभी दर्द हो रहा है और अब थोड़ी देर तक नहीं होगा, फिर दोबारा से थोड़ी देर के लिए दर्द होगा, फिर नहीं होगा। तो ये जो एपिसोड्स होते हैं ना पेन के, उस एपिसोड के बाद शरीर के अंदर भयंकर थकान हो जाती है। यानी न्यूरैल्जिया हुआ, नसों में दर्द हुआ, अभी हुआ, थोड़ी देर बाद फिर से हुआ, जितनी बार अटैक आएगा उतनी बार पेशेंट बुरी तरह से एग्जॉस्ट हो जाएगा। इसीलिए इसे एक अच्छा Nerve tonic माना जाता है। अब हम बात करेंगे नींद के बारे में, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और मिसयूटिलाइज्ड सिम्टम है kali phos का। अब कौन से मरीज में नींद को ये फ़ायदा देती है? अगर आप एक ऐसे पेशेंट हैं जिसको मेंटल लेबर बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है, उसके बाद दिमागी तौर पर थकान हो जाती है, उसके बाद अगर नींद नहीं आए तो the medicine is kali phos. लेकिन अगर आप एक ओल्ड एज के पेशेंट हैं जिसको पहले को जो बहुत ज़्यादा मेंटल लेबर करते थे लेकिन अब इतनी ज़्यादा दिमाग का इस्तेमाल नहीं करते हैं और शारीरिक तौर पर कमज़ोर हैं, तो वहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि नींद आने में kali phos आपकी मदद करे। लेकिन अगर वही बुज़ुर्ग व्यक्ति कुछ डेली रात में पढ़ने की आदत डाल ले और रेगुलरली कुछ कोई बुक पढ़े, रीडिंग करे या अखबार पढ़े, मतलब लगभग आधे घंटे रेगुलरली कुछ स्टडी करे और उसके बाद थकान होने लग जाए तब नींद ना आए, तो ओल्ड एज पेशेंट को kali phos अच्छा सूट करेगी। इसके अलावा अगर आपको किसी भी छोटे बच्चे को नींद में चलने की आदत है, नींद में बड़बड़ाने की आदत है, या फिर रात में बिल्कुल चौंक कर उठ जाते हैं, चीखते हैं, यानी अगर आपने हल्का सा भी लाइट हुई, हल्का सा भी साउंड हुआ, एकदम से चौंक गए, चौंक के कूद के उठे और चीखने लग गए, या फिर चीख के साथ में कूद कर उठे, तो ऐसे कंडीशन में ये kali phos एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है। अगर इसके अलावा आपको सपने में जैसे भूत दिखने लग जाए या फिर आपको कोई सुनसान जगह दिखने लग जाए, आग के सपने आने लग जाएं और नाइट टेरर्स हों, यानी रात में सपने आ रहे हैं और सपने में हम डर जा रहे हैं और डर की वजह से हम कूद के उठ जा रहे हैं, चीख के उठ जा रहे हैं, तो वहाँ पर भी kali phos एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रेमेडी है। अब अगर इन सिम्टम्स को हम छोड़ दें तो इसके अलावा फिजिकल सिम्टम्स में, यानी शरीर के सिम्टम्स में अगर आपको कहीं पे भी गाढ़ा पीला बदबूदार डिस्चार्जेस हो रहे हैं, जैसे कान से, ईयर से डिस्चार्ज हो रहा है इन्फेक्शन की वजह से, that is yellow, बहुत ही बदबूदार है, मुंह से आपको फाउल स्मेल आ रही है, दांतों से भी पस जैसा आ रहा है, यानी पायरिया जैसे सिम्टम्स हो रहे हैं, जिंजिवाइटिस हो रही है, मुंह से फाउल ऑर्डर आ रही है, यूरिन में फाउल ऑर्डर आ रही है, जब पेशेंट पॉटी करने जा रहा है तो फाउल ऑर्डर आ रही है, येलो म्यूकस भी जो है पॉटी के साथ में पास हो रहा है, डिस्चार्जेस चाहे मुंह से हो बलगम के तौर पर या फिर कान से हो डिस्चार्ज के तौर पर या फिर स्किन में किसी इन्फेक्शन से हो जो है येलो डिस्चार्ज, थिक डिस्चार्जेस हो, तो वहाँ पर kali phos बहुत ही सूटेड है। तो दो चीज़ों का ध्यान रखिएगा कि डिस्चार्ज येलो होना चाहिए और डिस्चार्ज में भयंकर बदबू होनी चाहिए। दैट मीन्स डायग्नोस्टिकली समझें तो बहुत ही एनारोबिक बैक्टीरिया का इन्फेक्शन अगर होता है, सीवियर इन्फेक्शन, तो वहाँ ऐसे कंडीशन में kali phos is a very good remedy. अब अगर हम गैस्ट्राइटिस की बात करें कि गैस्ट्राइटिस में भी kali phos बहुत अच्छी दवा है, तो ये बात सच है, क्योंकि अगर पेशेंट का पेट गुम हो जाए, उसे लगे कि समझ में ही नहीं आ रहा, पेट मेरा गुम हो गया, ये नहीं समझ आ रहा कि मुझे भूख लग रही है नहीं लग रही है, अजीब सा पेट मेरा फूल रहा है, खाना ऊपर को आ रहा है, बेल्चिंग सी हो रही है और जो डकार आ रही है इतनी गंदी बदबूदार डकार आ रही है, अगर पीछे से गैस पास हो रही है, फ्लैटुलेंस हो रही है तो भी भयंकर बदबूदार है, एज if की कोई चीज़ सड़ गई हो, तो वहाँ पर भी kali phos एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। अब सवाल ये उठता है कि kali phos को हम कौन सी पावर में इस्तेमाल करें, सिक्स एक्स में, ट्वेल्व एक्स में, ट्वेंटी फोर एक्स में या फिर थर्टी में, टू हंड्रेड में। अब देखिए, ये सवाल का जवाब सिर्फ एक डॉक्टर आपको दे सकता है, क्योंकि सिक्स एक्स पोटेंसी कहाँ पर इस्तेमाल होगी, थर्टी पोटेंसी कहाँ इस्तेमाल होगी, इस बात को समझने के लिए एक प्रॉपर ड्यूरेशन चाहिए, एक प्रॉपर पढ़ाई की आवश्यकता होती है। इसलिए आप डॉक्टर की नॉलेज को यहाँ पर क्वेश्चन ना करें। रही बात अगर हमें सेल्फ यूज़ करना है तो हम कैसे इस्तेमाल करें, देखिए अगर आपको सेल्फ यूज़ करना है तो या तो सिर्फ सिक्स एक्स इस्तेमाल करिए, और अगर आप बच्चों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं या बुज़ुर्गों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो सिक्स एक्स का इस्तेमाल ज़्यादा करिए। लेकिन अगर आप लगभग 20 साल की एज से लेकर 60 साल तक के पेशेंट को kali phos देना चाहते हैं तो आप 30 पोटेंसी में इस्तेमाल कर सकते हैं, दिन में दो बार के हिसाब से यूज़ कर सकते हैं एज़ पर द सिम्टम्स। और अगर आपके डॉक्टर ने बोला कि हाँ kali phos best सूटेड हो सकती है आपके केस में, तो आप उनकी सलाह के तौर पर दिन में 3 बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो I hope कि इस वीडियो में मैंने आपको जो जानकारी दी है उससे आप संतुष्ट होंगे और आपको समझ में आ गया होगा कि kali phos को किस पेशेंट के लिए नींद की दवा के लिए इस्तेमाल करना है और कौन से मरीज पर kali phos वास्तव में बेस्ट सूटेड पाई जाएगी। तो अगर आप मेरी बताई हुई बातों का ध्यान रखेंगे तो आपको kali phos से हमेशा बेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे। तो आज इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मेरी तरफ से नमस्कार, थैंक यू.